नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, लाइफ में कई बार बिना बुलाए ही कई तरह की आर्थिक, मानसिक समस्याएं अचानक से आ जाती है या अच्छी खासी चल रही जिंदगी को किसी की बुरी नजर लग जाती है। आज के समय में लोग दूसरे की खुशियों को देखकर जलते हैं, उनसे ईर्ष्या करते हैं। कोई भी किसी के बढ़ते हुए काम या सुख साधनों को देखकर अपने ही अपनों से ईर्ष्या करने लगते हैं। किसी ने सही ही कहा है कि आज के समय में लोग अपने दुख से नहीं बल्कि दूसरों के सुख से दुखी है। कोई भी किसी को खुश नहीं देखना चाहता, सब एक दूसरे को नीचे गिराने में लगे हुए हैं। ऐसे में कुछ अनचाही मुश्किलें लाइफ में आती ही रहती है। तो अगर आप चाहे तो अपने किचन में रखे इस मसाले से अपनी मुश्किलों और दुखों को खत्म कर सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किचन में मौजूद कई मसाले घर में निगेटिव एनर्जी को निकालकर सुख समृद्धि लाते हैं। इन्हीं मसालों में से एक है Tej patta. ज्योतिष शास्त्र के अनुसार Tej patta का इस्तेमाल करके व्यक्ति घर में खुशियां ही खुशियां ला सकता है। इसके साथ ही नजर दोष, बुरे सपनों से भी छुटकारा पा सकता है। घर में सकारात्मक ऊर्जा के प्रवाह को बनाए रखने के लिए Tej patta का इस्तेमाल कर सकते हैं। तेज पत्ते के कुछ खास उपाय करने से आपके घर में सुख समृद्धि आएगी, जिन्हें करने से आपका दाम्पत्य जीवन खुशियों से भर जाएगा। दोस्तों, हर घर की रसोई में कई प्रकार के मसाले उपलब्ध होते हैं। ऐसे में आपकी रसोई में Tej patta तो होगा ही। Tej patta न सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाता है, बल्कि इससे हर मनोकामना भी पूरी होती है। तो चलिए जानते हैं तेज पत्ते के कुछ उपायों के बारे में, जिन्हें करने से कई तरीके के लाभ मिलते हैं। तेज पत्ते के इस्तेमाल से आप अपनी हर मनोकामना भी पूर्ण कर सकते हैं। इसके लिए आपको ये खास उपाय करना होगा। आर्थिक तंगी दूर करने और धन लाभ के लिए आपको Tej patta शुक्रवार के दिन अपने परस में रखना चाहिए। शुक्रवार का दिन मां लक्ष्मी को प्रिय होता है। ऐसे में यह उपाय करने से मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी। किसी भी कार्य में बाधा आ रही है तो आपको तेज पत्ते का उपाय करना चाहिए। शुक्रवार की रात को पांच Tej patta और पांच काली मिर्च लेकर सात बार अपने ऊपर से एंटीक्लॉक उतारकर जलाने से घर की सभी बाधाएं दूर होती हैं और यह उपाय करने से घर परिवार के झगड़े भी समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों, आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। यदि आपके घर में बिना वजह समस्याएं बनी रहती हैं और कलह कलेश होता है तो ये नकारात्मक ऊर्जा का कारण हो सकता है। आपको घर में सकारात्मक ऊर्जा के प्रवाह के लिए एक आसान उपाय आजमाना है। इसके लिए आप हर शनिवार तेज पत्ते के पांच पत्ते लें और इन्हें पांच काली मिर्च के साथ जलाएं। इसका धुआं पूरे घर में फैलने दें। इससे आपके घर में सभी समस्याएं दूर होंगी और लड़ाई झगड़ों से भी मुक्ति मिलेगी। दोस्तों, आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें।
अगर आपके हाथ में पैसा टिकता नहीं है और बेवजह धन हानि होती है तो आप एक तेज पत्ते को शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी के चरणों में रखें और इसे अपने परस में रखें। ये पत्ता आपके लिए धन के योग बनाएगा। इससे आपकी पैसों से भरी परस कभी खाली नहीं होगी। अगर आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो बहुत दिनों से पूरी नहीं हो रही है तो आप एक तेज पत्ते के ऊपर सिंदूर से उस इच्छा के दो शब्द लिखें और इसे अपने घर के मंदिर में रख दें। इस उपाय से आपकी मनोकामना बहुत जल्द ही पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकॉन को ऑल पर सेट कर लें। अगर आपके घर में कुछ अप्रत्याशित घटनाएं हो रही हैं तो ये बुरी नज़र का असर भी हो सकता है। इससे छुटकारा पाने के लिए आप सात तेज पत्ते और एक चम्मच नमक लेकर सिर के ऊपर से सात बार घुमाएं और घर के बाहर किसी स्थान पर या किसी पेड़ के नीचे ये पत्ते रख दें। इस उपाय से आपके घर से नजर दोष दूर हो जाएगा। ज्योतिष के इन आसान उपायों से आप धन लाभ के साथ कई समस्याओं से मुक्ति भी पा सकती हैं। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए आपके अपने YouTube channel Shubh Vichar को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। हम आपसे जल्द मिलेंगे ऐसे ही नए Shubh Vichar के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।